एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही लूप पर बल युग्म का आघूर्ण, यानी moment of couple on current carrying loop in a uniform magnetic field. आज हम ज्ञात करेंगे कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में किसी धारा लूप पर बल युग्म आघूर्ण कितना होता है। तो जैसा कि आप जानते हो कि मान लीजिए कि कोई एक धारा लूप है जिसमें आई करंट फ्लो हो रही है और उसे किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखा हुआ है तो वह एक बल का अनुभव करेगी। अतः धारा लूप प्रत्येक भुजा पर एक बल का अनुभव करती है, जिसे हम दाएँ हथेली के नियम से भी समझ सकते हैं। मान लीजिए धारा लूप की जो भुजाएँ हैं, जो साइड की भुजाएँ हैं, प्रत्येक की लंबाई L है तो चुंबकीय क्षेत्र B पर लगने वाला जो बल होगा या चुंबकीय क्षेत्रीय बल का जो मान होगा, उस बल का मान F is equal to I L B या F is equal to I L B sine theta होगा और यह दोनों साइड इक्वल एंड अपोजिट होगा। तो माना कि F1 एक जो बल है वो पेपर के तल की लंबवत है और F2 की जो दिशा है वो कागज़ के तल के लंबवत है, यानी दोनों ही जो बल है एक अपवर्ड और एक डाउनवर्ड है और दोनों की क्रिया रेखा अलग-अलग है। अतः यह एक बल युग्म बनाते हैं जिसे हम विक्षेपक बल युग्म या डिफ्लेक्टिंग कपल कहते हैं, और यही जो है एक बल युग्म के कारण दक्षिणावर्त घूमने लगता है, यानी यहाँ पर यह कुंडली जो है दक्षिणावर्त घूमने लगेगी, जिसका कारण क्या है, F is equal to I L B। या हम इसको ऐसा भी कह सकते हैं कि मान लीजिए यह लूप एक आयताकार लूप किसी कोण पर जो है वो झुकी हुई है, या आप ऐसा कह लीजिए कि चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा है अगर वह लूप के साथ थीटा कोण बनाती है तो तब जो विक्षेपक बल आघूर्ण होगा उसका मान tau is equal to I L B sine theta होगा। या आप इसे ऐसा कह सकते हैं कि मान लीजिए जो हमारा लूप है उसका क्षेत्रफल ए के बराबर है, तो ए बराबर हमारा हो जाएगा एल इंटू बी, यानी लंबाई गुणा चौड़ाई। तो इसलिए हम लिख सकते हैं tau is equal to I A B sine theta.
अतः हम कह सकते हैं कि धारा लूप पर जो नेट बल है उसका मान शून्य होगा, क्योंकि यह दोनों परस्पर बराबर और विपरीत दिशा में जो बल है वह इसका आघूर्ण तो होगा, लेकिन जो नेट फोर्स होगा उसका मान शून्य होगा। तो हम कह सकते हैं कि बल युग्म का जो आघूर्ण है वो tau is equal to I A B sine theta होता है, और यह बल युग्म धारा लूप को घुमाकर ऐसी स्थिति में ले आता है जिससे कि वह चुंबकीय क्षेत्र के समांतर हो, अर्थात लूप का तल चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत हो। ऐसी स्थिति में थीटा बराबर जीरो मान लें तो बल युग्म का आघूर्ण शून्य हो जाता है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि torque is equal to I A B sine theta किसी भी आकार के वृत्ताकार या आयताकार लूप के लिए यह सत्य है, और इसलिए हम कह सकते हैं कि किसी भी लूप में अगर चुंबकीय क्षेत्र का मान वहाँ पर हमारा B है तो हम कह सकते हैं कि यदि लूप के स्थान पर हम कई लूप को ले लें तो कुंडली अथवा परिनलिका के चारों ओर जो हमारा बल युग्म आघूर्ण होगा वह tau is equal to N I A B sine theta होगा, जहां हम ये कह सकते हैं एन कुंडली में फेरों की संख्या है, या यदि कुंडली का जो चुंबकीय क्षेत्र है वह रेडियल है तो वहाँ पर प्रत्येक स्थिति में बल रेखाएं समांतर होंगी, तो थीटा बराबर 90 डिग्री, तो हम कह सकते हैं sine 90 is equal to one. ऐसी दशा में कुंडली पर लगने वाला बल युग्म tau is equal to N I A B के बराबर होगा।